हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी अच्छे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक नई कहानी, जिसका नाम है भविष्यवाणी। और ये कहानी एक किसान के बारे में है, जो अपनी मेहनत से अपने खेत में फ़सल उगाता है। तो आइए सुनते हैं आज की कहानी भविष्यवाणी। प्राचीन समय की बात है, एक बार पंडितों ने भविष्यवाणी की। उन्होंने कहा, देश में अगले पाँच वर्षों तक बारिश नहीं होगी। यह सुनकर सभी परेशान हो गए। किसानों ने खेतों में काम करना बंद कर दिया। वे सोचने लगे, जब बारिश नहीं होगी तो फ़सल कैसे उगेगी? बीज बोएँगे तो वे भी नहीं उगेंगे, सारी मेहनत बेकार जाएगी। पर एक किसान हर साल की तरह हल और बैल, हल और बैल लेकर खेत में पहुँच गया। फिर वह खेत की जुताई करने लगा। उसी समय ऊपर से घने बादल गुजर रहे थे। उन्होंने उस किसान को खेत में हल चलाते देखा। बादल रुककर किसान को काम करते देखते रहे। उन्हें आश्चर्य हुआ कि किसान खेत में काम क्यों कर रहा है। उसे तो मालूम है ना, है कि अगले पाँच वर्षों तक पानी नहीं बरसेगा। वे बड़ी देर तक रुके रहे। देर तक, वे बड़ी देर तक आपस में बातें करते रहे। फिर उन्होंने एक बादल को किसान के पास भेजा। उसने किसान के पास जाकर कहा, कहो भाई, कैसे हो? किसान बोला, मैं ठीक हूँ भाई, तुम बताओ कैसे हो? बादल बोला, क्या तुम्हें पता नहीं कि अगले पाँच वर्षों तक पानी नहीं बरसेगा? किसान ने जवाब दिया, पता है, अच्छी तरह से पता है। बादल ने फिर सवाल किया, फिर क्या कारण है कि तुम खेत में काम कर रहे हो? जब पानी ही नहीं बरसेगा तो खेत में हल चलाने से क्या लाभ होगा? किसान थोड़ी देर सोचता रहा, फिर बोला, तुम ठीक कहते हो, लेकिन मैं पाँच साल तक इस खेत में काम नहीं करूँगा तो काम करना ही भूल जाऊँगा, इसलिए मैं अपना काम कर रहा हूँ। बादल उसकी बात सुनकर चुप रहा। फिर उसने जाकर दूसरे बादलों से किसान की बात कही। बादलों ने आपस में विचार किया। एक बूढ़े बादल ने कहा, भाइयों, एक बूढ़े बादल ने कहा, भाइयों, किसान का कहना ठीक है। अगर हम पाँच साल तक नहीं बरसेंगे तो बरसना भूल जाएँगे। चलो हम बरसें। बादल रिमझिम रिमझिम बरसने लगे और फिर मूसलाधार वर्षा होने लगी। नदी नालों में बाढ़ आ गई, चारों तरफ़ हरियाली छा गई।
तो इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें अपना काम निरंतर करते रहना चाहिए, उसका फल हमें अभी मिले या बाद में मिले। और अगर हम वो काम करना छोड़ देते हैं तो हम धीरे धीरे वो काम भूलने लगते हैं। तो हमें अपना काम करना है बिना फल की इच्छा किए, क्योंकि अगर हमने अपना काम किया तो हमें उसका फल या उसका रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा। तो अगर आपको एक स्टोरी अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, स्टोरी को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।